भारत में बरसों से ये प्रथा चली आ रही है कि अगर आप किसी एक कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आपकी मैरिज भी उसी कास्ट या कम्युनिटी में की जाती है। तो अगर ऐसा हो कि आप एक जाति से बिलोंग करते हैं, आप किसी दूसरे रिलीजन या फिर कम्युनिटी में मैरिज कर लेते हैं, तो क्या आपकी कास्ट या रिलीजन चेंज हो जाता है? क्या उस कास्ट में मिलने वाले जो भी बेनिफिट थे वो मैरिज के बाद आपको नहीं दिए जा सकते? तो कुछ इसी तरह का सवाल उठाता है आज का हमारा वीडियो। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो भारत में लोगों को सिर्फ रिलीजन के बेसिस पर ही नहीं बल्कि कास्ट के अकॉर्डिंग भी अलग-अलग कैटेगरी में बांटा जाता है। कास्ट के अकॉर्डिंग ही लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से बेनिफिट दिए जाते हैं। कास्ट जन्म के आधार पर होती है और ये डिपेंड करता है कि आपने किस जाति में जन्म लिया है। तो सवाल उठता है कि अगर कोई S C, S T, O B C समुदाय का पर्सन है और किसी जनरल कैटेगरी के इंसान से मैरिज कर लेता है तो क्या जो उसे पहले बेनिफिट दिए जा रहे थे वो अब पूरी तरह से ख़त्म कर दिए जाएंगे? क्या मैरिज करने के बाद उसकी कास्ट बदल जाएगी? इस तरह की ज़्यादातर प्रॉब्लम महिलाओं के साथ होती है। इसी के रिलेशन में केरल हाई कोर्ट का एक Latest Judgment आया है और इस केस का नाम है Bexy A versus district collector and another case. मामला ये था कि एक महिला जो लैटिन कैथोलिक समुदाय से बिलोंग करती थी, उसने रोमन कैथोलिक कम्युनिटी के एक पर्सन से मैरिज कर ली। बाद में उस महिला ने एक स्कूल टीचर की जॉब के लिए आवेदन किया। क्योंकि वो एक रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करती थी, इसलिए जब उसने castecertificate के लिए अप्लाई किया तो उसे सर्टिफिकेट इशू करने से ये कहकर इनकार कर दिया गया कि उसने किसी दूसरी कास्ट के लड़के से मैरिज कर ली है, इसलिए उसे castecertificate इशू नहीं किया जा सकता। महिला इस मामले को लेकर हाई कोर्ट पहुंचती है, जहां पर केरल हाई कोर्ट ने ये नोट किया कि वो महिला मैरिज से पहले ईसाई लैटिन कैथोलिक कम्युनिटी से बिलोंग करती थी। फिर हाई कोर्ट ने पूरे मामले की जांच की और इस मामले में केरल हाई कोर्ट ने पटीक जाति संरक्षण समिति versus state of Kerala case में दिए गए अपने ही एक जजमेंट का हवाला देते हुए और उस पर भरोसा करते हुए अपना फैसला सुनाया और ये कहा कि अगर कोई व्यक्ति एक जाति से दूसरी जाति में चला जाता है, इंटरचेंज हो जाता है, तो संविधान के आर्टिकल 16 क्लॉज 4 के अनुसार कास्ट बेनिफिट लेने से उसे नहीं रोका जा सकता। इसलिए हाई कोर्ट ने कहा कि महिला के castecertificate को इशू ना करना बिल्कुल गलत फैसला है। महिला को castecertificate और नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट जारी करने के आदेश दे दिए गए। तो दोस्तों, अगर किसी के साथ भी इस तरह से कोई इशू आ रहा है तो वो इस जजमेंट का यूज़ करके अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।